हेलो दोस्तों, मैं अंकिता अवस्थी स्वागत करती हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल BeinG Teacher पर। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं कि B.ED 2nd YEAR का जो पेपर नंबर सेकेंड है, पाठ्यक्रम विकास एवं आकलन, मतलब करिकुलम डेवलपमेंट एंड असेसमेंट, इनसे रिलेटेड जो हमारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं वो इस वीडियो में मैंने डिस्कस किए हैं। तो आप लोग पूरा वीडियो जरूर देखिएगा क्योंकि इसमें सारे ही क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट हैं, चुन चुन के क्वेश्चंस निकाले गए हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग। तो आप पूरा वीडियो देखिएगा जिससे कि सारे ही क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ जाए। रही बात कंफ्यूजन की, तो अगर कंफ्यूजन होती है उसके लिए आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, या फिर कोई क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आता है उसके लिए आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। ठीक है, ये पार्ट फर्स्ट है, पार्ट सेकंड भी जल्दी आ जाएगा। इसके टोटल तीन वीडियोस रहेंगे जिसमें आपका जो सिलेबस है वो ऑलमोस्ट कवर हो जाएगा। आपका ये 27 और 28 तक की ये क्लासेस चलेंगी। उसके बाद दो दिन की आपकी मैराथन क्लासेस हो जाएंगी जिसमें आपका सारा सिलेबस कवर कराया जाएगा, सारा सिलेबस अच्छे से रिवाइज हो जाएगा, एक भी क्वेश्चन आपका सिलेबस के अकॉर्डिंग छूटेगा नहीं। ठीक है, आपको एक एक क्वेश्चन चुन चुन के बता दिया जाएगा, कोई भी आपकी कंफ्यूजन नहीं रहेगी, कोई भी आपकी प्रॉब्लम नहीं रहेगी। ठीक है, तो दो दिन की मैराथन क्लास होंगी, उनको भी आप जरूर से ज्वाइन करिएगा जिससे कि सारा सब कुछ आपको फिर से रिवाइज हो जाए। रही बात अब PDF की, तो काफ़ी लोग बहुत परेशान हैं कि PDF उनको नहीं मिल पा रही है। तो देखिए PDF एक्चुअली अभी आप ये लेक्चर कंप्लीट कर लीजिए, लेक्चर जो मैं आपको अपलोड करके देती हूँ इनको कंप्लीट कर लीजिए। जो PDF है वो अपलोड करने में टाइम लग जाता है क्योंकि अभी लेक्चर फटाफट से दे रही हूँ, क्योंकि PDF में आंसर्स भी लिखने होते हैं, उन सबको अपना एडिट करके अपलोड करना होता है, तो इसमें लगता है बहुत ज़्यादा टाइम। इसके लिए फटाफट से कंटेंट बना के बस रिकॉर्ड कर दिया जा रहा है जिससे कि आप लोग को जल्दी जल्दी से क्वेश्चंस मिल पाए। ठीक है, और जो भी कंफ्यूजन है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ठीक, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले क्वेश्चन से ज़्यादा टाइम नहीं लेते हैं। इस वीडियो में आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में दिया जा रहा है, आपको जिस लैंग्वेज में सुटेबल लग रहा है आप वो वाला देख लीजिएगा। पहला क्वेश्चन है, education is a process in which knowledge and skills are transferred. शिक्षा एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें ज्ञान और कौशल का तबादला किया जाता है। इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं और ये जो प्रक्रिया बताई गई है ये पूछा गया है कि किन लोगों में ये प्रक्रिया होती है जिसमें कौशल का तबादला किया जाता है। तो पहला ऑप्शन लिखा हुआ है from a few persons to few person, फिर लिखा हुआ है from a few persons to large number of people, फिर लिखा हुआ है from a few persons to the next generation and फिर लिखा हुआ है from a generation to the next generation. ये चार ऑप्शन दिए गए हैं। इसका करेक्ट आंसर हमें देखने के लिए नीचे स्क्रॉल करना पड़ेगा। इसका करेक्ट आंसर है from a few person to the next generation, मतलब कुछ व्यक्तियों से अगली पीढ़ी के लिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, in education is used to make inference about the learning and development students. मतलब शिक्षा में किसका उपयोग सीखने और विकास के छात्रों के बारे में अनुमान लगाने के लिए किया जाता है। यहाँ पे चार ऑप्शंस दिए गए हैं, assessment, evolution, measurement and diagnosis. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा असेसमेंट। जो असेसमेंट है, शिक्षा में असेसमेंट का मतलब मूल्यांकन का उपयोग सीखने और विकास के छात्रों के बारे में अनुमान लगाने के लिए यूज होता है।
थर्ड नंबर क्वेश्चन इज कि instrument used for measuring a sample of behaviour is. एक नमूना एक व्यवहार को नापने के लिए इस्तेमाल किया गया उपकरण है कौन सा? टेस्ट, मेजरमेंट, Assessment, इवोल्यूशन, मतलब परीक्षा, माप, मूल्यांकन या फिर मापन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा टेस्ट, मतलब परीक्षा। एक नमूना एक व्यवहार को मापने के लिए इस्तेमाल किया उपकरण है परीक्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है limited to the quantitative description of the pupils performance is. छात्र के प्रदर्शन के मात्रात्मक विवरण तक सीमित है। इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, टेस्ट, मेजरमेंट, Assessment, इवोल्यूशन। तो छात्र के प्रदर्शन के मात्रात्मक विवरण तक सीमित है माप, मतलब मेजरमेंट जो है वो limited to quantitative description of the pupils performance. Next question is, is the systematic process of documenting and using empirical data on the knowledge, skill, attitude and beliefs to refine programs and improve student learning. मतलब क्या इनमें से जो चार ऑप्शन दिए गए हैं, पूछा गया है कि क्या कार्यक्रमों को परिष्कृत करने और छात्र सीखने में सुधार करने के लिए ज्ञान, कौशल, दृष्टिकोण और विश्वासों पर अनुभवजन्य डाटा का दस्तावेजीकरण और उपयोग करने की व्यवस्थित प्रक्रिया है। तो इसका करेक्ट आंसर हमें समझना है, तो इसका करेक्ट आंसर है एजुकेशनल Assessment और एजुकेशनल इवोल्यूशन, शैक्षिक मूल्यांकन या शैक्षिक मूल्यांकन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है evaluation that monitors learning progresses. मूल्यांकन जो है ये मूल्यांकन है कि सीखने की प्रगति पर नज़र रखना, तो placement evaluation, formative evaluation, diagnostic evaluation या फिर समेटिव इवोल्यूशन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा फॉर्मेटिव इवोल्यूशन, प्रारंभिक मूल्यांकन जो है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Assessment can focus on. मूल्यांकन जो है इस पर ध्यान केंद्रित कर सकते हैं। कौन ध्यान केंद्रित कर सकता है? व्यक्तिगत शिक्षार्थी, सीखने वाला समुदाय, एक अकादमिक कार्यक्रम या फिर उपरोक्त सभी, मतलब individual learner, learning community, academic programme या फिर ऑल ऑफ द अबव। अब अगर मूल्यांकन की बात करेंगे, हम Assessment की बात करेंगे, तो जो Assessment है इसमें आप ध्यान रखिएगा, पहले मैं जो क्वेश्चंस बता रही हूँ वो Assessment के हैं, उसके बाद जो है वो डेवलपमेंट के हैं। ठीक है, जो Assessment है, Assessment can focus on, मूल्यांकन पर ध्यान केंद्रित करने के लिए ये सारे चीज़ों की ज़रूरत होती है, मतलब ऑल ऑफ द अबव। आपका सारा ही सिलेबस फटाफट से कंप्लीट हो जाएगा। आपकी लास्ट दो दिन जो हैं, जो तीस, उनतीस, तीस में आपका जो मैराथन क्लासेस हैं वो चल जाएंगे, जिसमें पूरा का पूरा आपका सिलेबस रिवाइज हो जाएगा। एक भी क्वेश्चन छूटेगा नहीं, कहीं बाहर से पूछा नहीं जाएगा। जो भी हमने लेक्चर दिया है उसी से आपके एग्जाम में जरूर से क्वेश्चन फंसने के चांसेस होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पूछा गया है कि which Assessment is carried out at the end of, of a course.
a project, मतलब कि किसी प्रोजेक्ट के अंत में कौन सा मूल्यांकन किया जाता है, समेटिव Assessment या फिर फॉर्मेटिव Assessment या फिर डायग्नोस्टिक या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर है योगात्मक मूल्यांकन, मतलब कि किसी प्रोजेक्ट के अंत में योगात्मक मूल्यांकन जो है इसी का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Assessment is a form of questioning which has a single correct answer, मतलब मूल्यांकन खोज का एक रूप है जिसका एक सही उत्तर है। कौन सा? उद्देश्य, सिद्धांत या फिर व्यक्तिपरक या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। ऑब्जेक्टिव, थ्योरी, सब्जेक्टिव या फिर नन ऑफ these. तो इसका करेक्ट आंसर है जो ऑब्जेक्टिव है। Objective Assessment is a form of questioning which has a single correct answer. Next question हमारा पूछा गया है कि which Assessment deals with the whole difficulties at the end that occurs during the learning process, मतलब कौन सा आकलन सीखने की प्रक्रिया के दौरान होने वाली पूरी कठिनाइयों से संबंधित है। पहला है योगात्मक मूल्यांकन या फिर प्रारंभिक मूल्यांकन या फिर डायग्नोस्टिक मूल्यांकन या फिर नन ऑफ the above. तो इसका करेक्ट आंसर हमारा है डायग्नोस्टिक मूल्यांकन, मतलब कि diagnostic Assessment. Which Assessment deal with the whole difficulties at the end of the occur during the learning process? तो इसका करेक्ट आंसर है हमारा diagnostic Assessment. Next question is can be either formal और इनफॉर्मल, मतलब या तो औपचारिक या अनौपचारिक हो सकता है। इसके चार ऑप्शंस दिए गए हैं, Assessment, एग्जामिनेशन, स्कूल या फिर इंटरव्यू। तो इसका हमारा करेक्ट आंसर है Assessment. Assessment के सारे क्वेश्चन हैं स्टार्टिंग के, उसके बाद डेवलपमेंट के हैं। तो Assessment can be either formal और इनफॉर्मल, जो मूल्यांकन है या तो औपचारिक होगा या फिर अनौपचारिक हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाई Assessment is important, मूल्यांकन जो है वो इंपॉर्टेंट क्यों है, महत्वपूर्ण क्यों है। इसके लिए हमें चारों ऑप्शन पढ़ने होंगे। पहला ऑप्शन लिखा है to find out what the student know, दूसरा लिखा हुआ है to find out what the student can do and how will they can do it, फिर लिखा हुआ है to find out how student go about the task of doing their work, and last लिखा हुआ है ऑल ऑफ द अबव। ये पता लगाने के लिए कि छात्रों को क्या पता है। नेक्स्ट है कि ये पता लगाने के लिए कि छात्र क्या कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट है और वे इसे कितनी अच्छी तरह से कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट है ताकि ये पता चल सके कि छात्र अपने काम के बारे में कैसे जाते हैं। और फिर लास्ट उपरोक्त सभी। अब अगर हम Assessment की बात करेंगे तो Assessment हमारे स्टार्टिंग के तीनों पॉइंट के लिए इंपॉर्टेंट है, तो इसका हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा लास्ट नंबर, मतलब all of the above. Next thirteen number question है, स्पेस दिया हुआ है और लिखा हुआ है is the act of looking at something carefully specially to see if there is anything wrong और the found, find the cause of a problem. मतलब कुछ ध्यान से देखने का कार्य है, विशेष रूप से देखने के लिए कि क्या कुछ गलत है या किसी समस्या का कारण खोजने के लिए है। चार ऑप्शंस दिए गए हैं, इसमें आपको करेक्ट आंसर बताना है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एग्जामिनेशन। जो एग्जामिनेशन होता है, examination is the act of looking at something carefully specially to see if there is anything wrong और to find the cause of a problem.
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है which of the following is not a tool of evaluation, मतलब निम्नलिखित में से कौन सा मूल्यांकन का एक उपकरण नहीं है। ऑब्जर्वेशन, इंटरव्यू, रेटिंग स्केल या फिर रिपोर्ट कार्ड। अब देखिए इसमें क्या होता है, अब अगर आप आ, कहीं भी जाएंगे या फिर कहीं जॉब से रिलेटेड कहीं जा रहे हैं तो आपका क्या होगा, वहाँ पे आपका जो रिपोर्ट कार्ड है, रिपोर्ट कार्ड देख करके थोड़ी ना आपका कुछ मतलब वो दिया जाएगा कि हाँ किस हिसाब का है। आपका अवलोकन है, साक्षात्कार है, रेटिंग कौशल, ये इसमें इंपॉर्टेंट है। इसमें लिखा हुआ है निम्नलिखित में से कौन सा मूल्यांकन का एक उपकरण नहीं है। तो जो रिपोर्ट कार्ड है ये मूल्यांकन का एक उपकरण नहीं है। अब रिपोर्ट कार्ड से आप थोड़ी ना किसी को जज करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है एन Assessment is space दिया हुआ है if it consistently achieves the same और सिमिलर स्टूडेंट्स। एक मूल्यांकन है यदि यह लगातार समान या समान छात्रों को प्राप्त करता है। मान्य, अमान्य, विश्वसनीय, अविश्वसनीय, वैलिड, इनवैलिड, रिलायबल या फिर अनरिलायबल। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा रिलायबल। मतलब an assessment is reliable if it consistently achieves the same और सिमिलर स्टूडेंट्स। तो इसका करेक्ट आंसर थर्ड नंबर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है इवोल्यूशन is considered as, मतलब मूल्यांकन जो है इसको माना जाता है परिणात्मक या फिर गुणात्मक या फिर तुलनात्मक या फिर ए और बी दोनों। अब इसको समझिएगा मूल्यांकन को, मूल्यांकन को ए और बी दोनों ही माना जाता है, क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव। ठीक है, ये गुणात्मक भी होता है और हमारा क्वांटिटेटिव भी होता है, मतलब कि परिणात्मक भी होता है। मूल्यांकन जो है यहाँ पर देखिएगा, मूल्यांकन जो है इसमें मात्रात्मक और गुणात्मक दोनों का समावेश होता है। जो मापन है, मापन ये मूल्यांकन का ही एक अंग होता है या फिर हम बोल सकते हैं पार्ट होता है, इवोल्यूशन। ओके, इवोल्यूशन का पार्ट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज एक अक्षय पर एक अच्छे परीक्षण का व्यवहारिक कसौटियां नहीं मानी जाती है, मतलब which is not considered as a practical criteria of a good test, purposeful, reliable या फिर इकोनॉमिकल या फिर एक्सेप्टेबिलिटी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा रिलायबल, मतलब कि विश्वसनीय, which is not considered as a practical criteria of a good test. एक अच्छे परीक्षण के दो भाग होते हैं, याद रखिए कौन कौन से, एक व्यवहारिक गुण हो गया और एक हो गया तकनीकी गुण। ये आपका क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसलिए आपको मैंने ऑप्शन में लिख दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन 18 नंबर है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक अच्छे परीक्षण का तकनीक गुण नहीं माना जाता है। Which of the following is not considered as a technical criteria characteristic of a good test. पहला लिखा हुआ है रेबिलिटी या फिर वैलिडिटी या फिर स्टैंडर्डाइजेशन या फिर कॉम्प्रिहेंसिवनेस। तो इसका करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा कॉम्प्रिहेंसिवनेस, मतलब कॉम्प्रिहेंसिवनेस जो है ये एक अच्छे परीक्षण का तकनीक गुण नहीं माना जाता है। नॉट लिखा हुआ है, कंफ्यूज मत होना, ध्यान देना इस बात पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन इसकी, जब किसी परीक्षण में बार-बार मूल्यांकन करने पर परिणाम में अंतर नहीं आता है तो वो क्या कहलाता है? When the product और outcome does not change after continuous evolution by any one of a test, the test will be called valid या फिर रिलायबल या फिर कॉम्प्रिहेंसिवनेस या फिर एक्सेप्टेबल। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा विश्वसनीय। मतलब जब किसी परीक्षण में बार-बार मूल्यांकन करने पर भी परिणाम में अंतर नहीं आता है तो वो क्या हो जाता है? ट्रस्टवर्दी, मतलब रिलायबल हो जाता है, मतलब विश्वसनीय हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 20 नंबर है, सतत और व्यापक मूल्यांकन में औपचारिक और योग्यात्मक निर्धारण का कुल मूल्य क्रमशः क्या होता है? The total value of formal and summative determination of continuous and comprehensive evaluation is respectively 60 to 40% या 50 and 50% या फिर 40 and 60% या फिर 30 and 70%. The correct answer is 60 and 40%. 60 and 40% जो है ये मूल्य क्रमशः पाया जाता है योग्यात्मक निर्धारण का। नेक्स्ट क्वेश्चन इज 21, निम्नलिखित में से कौन सा एक मानकीकृत या प्रमाणीकृत मतलब स्टैंडर्डाइज्ड टेस्ट परीक्षण नहीं है? बुद्धि परीक्षण, अभिवृत्ति परीक्षण, व्यक्तित्व परीक्षण या फिर प्रश्नावली परीक्षण। द करेक्ट आंसर इज प्रश्नावली परीक्षण। जो प्रश्नावली परीक्षण होता है ये एक मानकीकृत या फिर हम प्रमाणीकृत बोल सकते हैं, इसका ये परीक्षण नहीं माना जाता है, टेस्ट नहीं माना जाता है। Twenty two question is, निम्नलिखित में से कौन सा एक अप्रमाणीकृत और अमानीकृत विधि नहीं है? Which of the following is not a non standardized, standardized method? प्रेक्षण विधि मतलब ऑब्जर्वेशन मेथड, इंटरव्यू मेथड या फिर ऑटोबायोग्राफी मेथड या फिर हमारा क्रिएटिविटी टेस्ट मतलब सृजनशीलता परीक्षण। आप लोग हिंदी और हिं-, इंग्लिश दोनों पे ध्यान दीजिएगा, क्योंकि कभी-कभी होता है कि आपकी हिंदी गलत भी लिखी हो सकती है बट इंग्लिश गलत नहीं लिखी होगी, ठीक है, तो आप थोड़ा इंग्लिश पे भी ध्यान दीजिएगा। तो निम्नलिखित में से कौन सा अप्रमाणीकृत मतलब अमानकीकृत विधि नहीं है? तो इसका correct answer is creativity test है। ओके, क्रिएटिविटी टेस्ट जो है ये एक not a non standardized method है। ओके, नेक्स्ट इज 23, जो बुद्धि लब्ध है, जो आईक्यू लेवल होता है, आईक्यू का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, स्पेशली ये इसमें पूछे जाने का मतलब है, इसमें आईक्यू का फॉर्मूला आप सभी को पता होना चाहिए। IQ is equal to M A by C A into hundred. Okay, आप, आप अगर आईक्यू लेवल किसी का भी निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे? सबसे पहले आप उसकी मेंटल एज लेंगे, उसके बाद क्रॉनिकल एज लेंगे, मेंटल एज ऊपर रखेंगे मतलब mental age by chronicle age into hundred. Okay, उसकी आईक्यू लेवल निकल आएगी। इससे रिलेटेड अभी आपको एक सम भी दूंगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम बुद्धि परीक्षण का निर्माण किसने किया? मतलब इंटेलिजेंस टेस्ट जो है इसका परीक्षण, इसका इस्तेमाल, इसका सॉरी निर्माण किसने किया? तो इसका निर्माण हमारा किया है, इसके लिए आपको अभी मैं एक्सप्लेन करके भी बता दूंगी, और भी पॉइंट्स हैं इसमें जो क्वेश्चन बहुत सारे बन सकते हैं इससे। तो जो बुद्धि परीक्षण है, याद रखिएगा इंटेलिजेंस टेस्ट, यहाँ पे इंटेलिजेंस टेस्ट की बात हुई है, बुद्धि की बात नहीं हुई, इंटेलिजेंस टेस्ट की बात हुई है। तो जो इंटेलिजेंस टेस्ट है इसका निर्माण किया था बाइन एवं साइमन ने। ओके, अब जो इसमें तीन नाम बचे हैं, ये तीन नाम भी तो कहीं ना कहीं यूजफुल हो जाएंगे। अब मैं बताती हूँ कहाँ यूजफुल हो जाएंगे। सबसे पहले जो बुद्धि परीक्षण है, बुद्धि परीक्षण शब्द का प्रयोग किसने किया? कैटल ने। कब किया? 1890 में। क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव किस हिसाब से बन सकते हैं? इस हिसाब से बन सकते हैं। सर्वप्रथम बुद्धि परीक्षण का जो प्रयोग किया है, जो इसका सर्वप्रथम प्रयोग शब्द, शब्द का जो प्रयोग किया गया ये कैटल के द्वारा किया गया। कब किया गया है? 1890 में। परंतु जो बुद्धि परीक्षण जो है वो बनाया किसने है? बनाने का श्रेय गया है हमारा बाइन और साइमन को। कब? 1905 में। ठीक, अब इसमें स्टर्न का ऑप्शन आया, तो स्टर्न ने क्या किया? स्टर्न ने सर्वप्रथम जो बुद्धि लब्धि शब्द है इसका प्रयोग किया था, और टर्मन ने क्या किया था? जो बुद्धि परीक्षण है इसको स्कोरिंग करने की विधि बताई थी किसने? टर्मन ने। तो सारे ऑप्शंस क्लियर हैं आपके। तो प्रयोग इसका सर्वप्रथम किया कैटल ने 1890 में, परीक्षण का श्रेय इसको मिला है बाइन और साइमन को 1905 में। स्टर्न जो है इन्होंने बुद्धि लब्ध शब्द का प्रयोग किया है, और जो टर्मन है इन्होंने जो बुद्धि परीक्षण है इसको स्कोरिंग करने की विधि बताई है। कई सारे क्वेश्चंस इसमें बन जाते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पूछा गया है 25 नंबर <clears throat> कि which child's intelligence is considered to be between 90 and 110, मतलब कि इस बालक की जो आईक्यू है ये 90 से 110 के बीच मानी जाती है, 90 से 110 के बीच मानी जाती है। प्रतिभाशाली बालक जीनियस जिनको बोलते हैं, मंद बुद्धि जिसको बद, डल बोलते हैं, औसत या सामान्य बालक या जिसको एवरेज और नॉर्मल चाइल्ड बोलते हैं, या फिर अतिश्रेष्ठ बालक मतलब वेरी सुपीरियर। तो इसका करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा जो नॉर्मल होते हैं, एवरेज के जो होते हैं उनका 90 टू 110 के बीच में आईक्यू लेवल होता है। जो आईक्यू से रिलेटेड हमारे क्वेश्चंस हैं ये बहुत सारे पूछे जा सकते हैं, तो इसका एक मैं आपको चार्ट बना के दे दूंगी, उसको मैं आपको डिस्कस कर दूंगी, आप छोटी सी 2 मिनट का वीडियो बना दूंगी जिसमें आईक्यू से रिलेटेड क्वेश्चंस बता दूंगी। ओके, तो औसत या सामान्य बालक के बीच में इतना होता है। अब हम 26 नंबर पे आते हैं। यहाँ पे हैंड रिटन है, आप लोग को मैंने मतलब आप लोगों ने भी लिखा था कि हैंड रिटन आप दे दीजिए, तो मुझे लगा आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होएगी, तो ये हैंड रिटन है। इसमें पहला क्वेश्चन 26 नंबर क्वेश्चन पूछा गया है कि मूल्यांकन की नवीन अवधारणा किसके द्वारा दी गई है? Who has given the new concept of evolution? New concept of evolution दिया गया है प्रोफेसर ब्लूम के द्वारा। बी नंबर इसका करेक्ट आंसर है। यहाँ पे आंसर भी लिखा हुआ है, आपको PDF ये वाली दे दी जाएगी फटाफट से।
27 नंबर क्वेश्चन लिखा हुआ है, यदि एक बालक की मानसिक आयु मतलब एम ए 12 वर्ष है एंड वास्तविक आयु मतलब सी ए 10 वर्ष है, तो इसका I Q level कितना होगा? If child mental age is 12 year and chronicle age is 10 year, तो फाइंड आउट करना है I Q. तो I Q का हमने आपको अभी ऊपर ही फॉर्मूला बताया है, this is M A by C A into hundred, मतलब कि जो एम ए दिया हुआ है वो 12 दिया हुआ है और जो सी ए दिया हुआ है वो 10 दिया है, 0 0 से 0 कट जाएगा, 120 इज करेक्ट आंसर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए नंबर 120। बहुत ईजी क्वेश्चन था ये। 28 नंबर हम पढ़ेंगे, लिखा हुआ है मापन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? Which of the following statement about measurement wrong. मापन मात्रात्मक गुण दर्शाता है मतलब क्वांटिटेटिव गुण दर्शाता है। दूसरा कितना है का जवाब देता है। मापन द्वारा तुलनात्मक अध्ययन संभव नहीं है एंड मापन एक बहुमुखी प्रक्रिया है। अब देखिए इसमें ये चार ऑप्शन दिए गए हैं। अब आप थोड़ा सा तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि इसका करेक्ट आंसर क्या हो सकता है मापन के संबंध में। तो मापन के संबंध में इसमें नॉट पूछा गया है, तो मापन एक बहुमुखी प्रक्रिया है, ये इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्धि के द्विकारक सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया है? अब जो आ, हमारा बाई फैक्टर है मतलब टू और बाई फैक्टर इंटेलिजेंस थ्योरी है, ये किसके द्वारा दी गई है? तो अगर बाई फैक्टर थ्योरी आप देखेंगे तो बाई फैक्टर थ्योरी दी गई है स्पीयरमैन के द्वारा। जो स्पीयरमैन है ये टू फैक्टर इंटेलिजेंस थ्योरी उन्होंने दी है। कौन कौन सी? जी फैक्टर और एस फैक्टर। जी फैक्टर होता है जनरल फैक्टर और एस फैक्टर होता है स्पेसिफिक फैक्टर। अब जनरल फैक्टर में क्या होता है? जनरल फैक्टर में जो हमारी सामान्य चीज़ें होती है, जो नॉर्मल थिंग्स होती हैं, उनको समझने की योग्यता होती है। जो स्पेसिफिक स्पेसिफिक फैक्टर में क्या होता है, उसमें जो सिंगिंग से रिलेटेड है या फिर आर्ट से रिलेटेड है या फिर हम क्राफ्ट से रिलेटेड चीज़ें कर सकते हैं स्पेसिफिक फैक्टर में। तो ये दो फैक्टर दिए गए थे स्पीयरमैन के द्वारा। फटाफट से क्वेश्चन इसलिए बता रही हूँ क्योंकि अभी नेक्स्ट वाला भी आपको हमें आप वीडियो देना है, इसलिए फटाफट से आपको दे रही हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको कंफ्यूजन होती है आप बता दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मानक एक प्रकार नहीं है? Which of the following is not a type of norms. आयु नामक मानक मतलब एज नॉर्म्स, संताशीय मानक मतलब कि पर्सिटल पर्सेटाइल नॉर्म्स, सॉरी श्रेणी मानक मतलब ग्रेड नॉर्म्स। मैं जल्दी में इतनी हूँ, मैं सोच रही हूँ फटाफट से ये हो जाए फिर दूसरा वीडियो भी बनाऊँ, दूसरा कोई कंटेंट बनाना होगा। हाँ जल्दी नहीं करती। ओके, श्रेणी मानक मतलब ग्रेड नॉर्म्स एंड सतत मान मतलब कंटिन्यूअस नॉर्म। तो इसका करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा सतत मान मतलब कि कंटिन्यूअस नॉर्म, करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, योजना बनाने और पाठ्यक्रम स्कूल को लागू करने में अपने चयन से बनाता है। लिखा हुआ है in planning and implementing curriculum school makes it selection from राष्ट्र, क्षेत्र, संस्कृत, जनसंचार। इसका करेक्ट आंसर हमारा दिया गया है Sanskrit. Sanskrit is correct answer. Next question 32, पाठ्यक्रम के विकास को प्रभावित करने वाली, एक मिनट इसको बड़ा कर लेते हैं, ओके।
गुड, डन। हाँ जी, लिखा हुआ है पाठ्यक्रम के विकास को प्रभावित करने वाली ताकतों को क्या कहा जाता है? मतलब the forces that affect the development of curriculum are called curriculum design, या फिर हम बोलते हैं करिकुलम एवोल्यूशन, या फिर बोलते हैं एलिमेंट ऑफ करिकुलम, या फिर हम बोल सकते हैं फाउंडेशन ऑफ करिकुलम। तो इसका करेक्ट आंसर है foundation of curriculum, D answer. 33 है पाठ्यक्रम की प्रमुख चिंता या है, मतलब मेजर कंसर्न जो है करिकुलम का वो क्या है? व्यक्तियों के व्यवहार में परिवर्तन, चेंज द इंडिविजुअल नेचर, सेवा की तैयारी मतलब प्रिपरेशन फॉर सर्विस, व्यक्तिगत संतुष्टि मतलब कि पर्सनल सेटिस्फाइफिकेशन, या फिर कोई भी नहीं, इसमें से कोई भी नहीं। अब आप ये चीज़ करेक्ट आंसर समझ सके होंगे क्योंकि इसका बहुत ही इजी क्वेश्चन पूछा गया है, व्यक्तियों के व्यवहार में परिवर्तन। ठीक है, करेक्ट आंसर है ए नंबर। समाज का दर्पण क्या है? मिरर क्या है हमारा सोसाइटी का? खेल का मैदान, समुदाय, अस्पताल या फिर स्कूल। तो इसका हम अगर दर्पण की बात करेंगे तो हमारा सोसाइटी का एक छोटा रूप होता है स्कूल, जो कि है करेक्ट आंसर डी नंबर। तो आप इसको भी याद रखेंगे। पाठ्यक्रम के तत्व क्या है, एलिमेंट्स क्या होते हैं करिकुलम के? अनुभव सीखने के तरीके, method of learning experiences, goal and objective, लक्ष्य एंड उद्देश्य, सब्जेक्ट मैटर विषय, या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो इसका करेक्ट आंसर है, तीनों ही इसके करेक्ट आंसर होंगे एलिमेंट ऑफ करिकुलम के। एलिमेंट ऑफ करिकुलम अगर आप समझेंगे, करिकुलम के बारे में अगर आप डेफिनेशन इसके पढ़ेंगे, का, काफ़ी लोगों ने इसकी डेफिनेशन भी दी है, तो काफ़ी लोगों ने कई कई तरह के डेफिनेशंस दी हैं। तो ये तीनों जो डेफिनेशन है ये अलग अलग लोगों ने दी है। ठीक है, मेथड ऑफ लर्निंग एक्सपीरियंसेस है, गोल एंड Objectives है एंड सब्जेक्ट मैटर है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा all of the above. Next question है, जागरूकता, रुचि, मूल्यांकन, परीक्षण और गोद लेने के पांच चरणों के, के लिए कह रहे हैं। Five stages and awareness, interest, evolution, trial and adaptation are for किसके लिए? परिवर्तन आपको देखना है, पाठ्यक्रम परिवर्तन, करिकुलम चेंज, दूसरा लिखा हुआ है पाठ्यक्रम गठन, तीसरा लिखा हुआ है पाठ्यक्रम विकास मतलब डेवलपमेंट, एंड चौथा लिखा हुआ है पाठ्यक्रम कार्यान्वयन मतलब कि इम्प्लीमेंटेशन। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा ए नंबर, करिकुलम चेंज। फिर है सैंतीस नंबर क्वेश्चन, पाठ्यक्रम के बारे में मूल्य निर्णय बनाना है, making value judgement about curriculum is curriculum design, curriculum elements, curriculum evolution, curriculum development. अब इसका करेक्ट आंसर बहुत ईजी है, इसी से रिलेटेड अभी मैंने आपको एक ऊपर क्वेश्चन बताया भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक विशेष स्कूल स्तर पर एक विषय के मतलब सब्जेक्ट के अध्ययन से संबंधित विभिन्न इकाइयों, उप इकाइयों और विषय की सूची की प्रस्तुति को क्या कहा जाता है? करिकुलम बोलते हैं या सिलेबस बोलते हैं या करिकुलम डिजाइन बोलते हैं या फिर कोई नहीं। अब ये तो प्लीज मत ही पूछिएगा आप, इसका करेक्ट आंसर <laughs> सिलेबस ही है, बहुत ही इजीएस्ट क्वेश्चन है। किसी विशेष स्कूल में विषय या, अब यही देखिए ये इजी मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि सारा मैंने इसको देखा हुआ है, अनुमान लगा करके पूरे क्वेश्चन चुन चुन के बनाए, इसलिए ये इजी लग रहा है। अब इसको तोड़ मरोड़ के पूछा भी गया है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। तो इसको आप कंफ्यूज कर सकते हैं चीज़ों से रिलेट करके, ठीक है। तो आप सिंपल सा पढ़िए और सिंपल सा फटाक से आंसर लगाइए, कहीं इधर उधर दिमाग मत लगाइए। क्वेश्चन जो लिखा है बस उसको पढ़िए और फटाक से जो फर्स्ट आंसर आता है उसको लगा दीजिए आपने, अगर आपको कंफ्यूजन है अगर तो, ठीक है। 39 क्वेश्चन की किसी विशेष स्कूल में विषय या अध्ययन के पाठ्यक्रम में छात्रों को दिए गए सभी प्रकार के अनुभव पाठ्यक्रम और सहपाठ्यक्रम कहा जाता है। इसका लिखा हुआ है कि all type of experiences curricular and co curricular imparted to the students in a particular school subject और course of study is called syllabus या फिर करिकुलम या फिर ए और बी दोनों, या फिर हम बोल दें इसको नन ऑफ दिस। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा पाठ्यक्रम मतलब करिकुलम। नेक्स्ट क्वेश्चन है एनसीएफ टू टू थाउजेंड फाइव के अनुसार शिक्षक है। अब देखिएगा एनसीएफ 2005 ये आया है तो इससे रिलेटेड कई तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और किस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आगे मैंने बताए हैं। एनसीएफ, एनसीएफ सन 2005 के अनुसार शिक्षक क्या है? मालिक, बॉस या फिर लीडर, नेता या फिर फैसिलिटेटर, या सुविधा या फिर उपरोक्त में से सभी। तो none all of the above, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा फैसिलिटेटर मतलब सुविधा, ठीक है। अब एनसीएफ की बात आई है तो एनसीएफ 2005 के बारे में पूछा गया है, 2005 में आई, ठीक है। तो सबसे पहले इसकी फुल फॉर्म समझिए, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क इसका फुल फॉर्म है। सन 2005 की बात पूछी गई है। सन 2005 जो है इसकी fourteen fourth NCF in India आई थी, फोर्थ टाइम आई थी, मतलब चौथी बार आई थी सन 2005 में। पहली कब आई थी? 1975 में, दूसरी कब आई थी? 1988 में, फिर तीसरी आई थी 2000 में एंड फोर्थ भी आई थी 2005 में। अब एनसीएस, एनसीएफ से रिलेटेड पॉइंट है तो आगे बताते रहते हैं। एनसीएफ 2005 की सिफारिश की है कि सवालों के 25% से 40% पर क्या होना चाहिए। तो एनसीएफ 2005 जो है वो रिकमेंड करता है that two twenty five to forty percent of questions should be on. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा लघु उत्तरीय। शॉर्ट टाइप के जो क्वेश्चन है ये डिसाइडेड हुआ है कि शॉर्ट टाइप के जो क्वेश्चन हैं ये होने चाहिए 25 से 40% क्वेश्चन पेपर जो होता है उसके भाग में। नेक्स्ट क्वेश्चन है एनसीएफ 2005 ने कहा गया कि बोर्ड को दोबारा परीक्षा करानी चाहिए। एनसीएफ सन 2005 states that the board should conduct re examination. कब कराना चाहिए? तुरंत कराना चाहिए या एक महीने बाद कराना चाहिए या दो महीने बाद कराना चाहिए या फिर इनमें से कोई नहीं, इमीडिएटली मतलब कंडक्ट करा देना चाहिए तुरंत ही। नेक्स्ट क्वेश्चन है राष्ट्रीय संचालन समिति के अध्यक्ष कौन है? Chairperson of the national standing. तो इसका करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा, पहला लिखा है यशपाल, कृष्ण कुमार, गोबल गुरु, अरविंद कुमार। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यशपाल, फर्स्ट नंबर आंसर इसका सही है। किसके आपके पूछे गए हैं अध्यक्ष? राष्ट्रीय संचालन समिति के, नेशनल स्टैंडिंग के।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनसीएफ अन्य पाठ्यक्रम क्षेत्रों पर ध्यान खींचता है, जैसे NCF draws attention on their curriculum area such as the art and heritage craft, दूसरा लिखा हुआ है हेल्थ एंड फिजिकल एजुकेशन, तीसरा लिखा हुआ है पीस एजुकेशन, या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो एनसीएफ जो है अन्य पाठ्यक्रम क्षेत्रों पर ध्यान खींचता है, उपरोक्त में से सभी, सभी पर ध्यान खींचता है। ओके, आप लोग BeinG Teacher से जुड़े रहे, आपका सारा ही सिलेबस कंप्लीट करवा दिया जाएगा। और ऐसा नहीं है आपका बीएड का पेपर खत्म होता है फिर आप भागते रह जाए, ऐसा मत करिएगा, ठीक है, छोड़िएगा नहीं। ओके, अभी आपकी हेल्प हो रही है। चलिए 45 नंबर क्वेश्चन है, NCF recommendation, uh, recommends, uh, the total homework time for 10th and 12th student as दो, uh, घंटे पर डे, uh, या फिर 3 घंटे एक डे, 4 घंटे या फिर 5 घंटे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 2 our a day. Next question है 46 नंबर, एनसीईआरटी ने रिपोर्ट के आलोक में एनसीएफएसई 2000 की समीक्षा की है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लर्निंग विदाउट बर्डन, लर्न मतलब बोझ के बिना सीखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, NCF purpose the evaluation system should be based on, जो एनसीएफ पर्पस, इवोल्यूशन सिस्टम जो है वो किस पे बेस्ड है? तो इवोल्यूशन सिस्टम बेस्ड है ग्रेड्स पे, बी नंबर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a teacher should understand the children within, एक जो शिक्षक है, एक शिक्षक द्वारा बच्चों को कैसे समझना चाहिए? तो एक शिक्षक के द्वारा बच्चों को सोशल कंटेक्स्ट, कॉन्टेक्स्ट के थ्रू भी समझना चाहिए, कल्चरल कॉन्टेक्स्ट है, पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट, तीनों हमारे करेक्ट आंसर है, ऑल ऑफ द अबव। इसका करेक्ट आंसर है fourth number. M M L H O, M L L approach, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, इसका फुल फॉर्म जरूर से पूछा जा सकता है। तो इसका फुल फॉर्म है हमारा minimum level of learning, minimum level of learning जो है ये इसका करेक्ट आंसर है। आप जरूर से इसका समझिएगा क्योंकि ये इससे रिलेटेड हमारा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। फिर क्वेश्चन आपको ये इतने सारे क्वेश्चन हमारे हो गए हैं जो मुझे आपको बताने थे, इंपॉर्टेंट सारे ही क्वेश्चन थे। अब ये क्वेश्चन जो आपको लास्ट में मैं दे रही हूँ 50 नंबर क्वेश्चन, ये मैं आपसे पूछ रही हूँ, आपको कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताना है, आपने अभी तक की क्या पढ़ाई करी है इसके बारे में, ठीक है। इसको मैं पहले आपको वीडियो में बता चुकी हूँ, तो आप इसका आंसर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। लिखा हुआ है कि the importance of curriculum in the system of education is just like a, जो शिक्षा प्रणाली है, शिक्षा प्रणाली में पाठ्यक्रम का महत्व एक तरह का किस तरह, मतलब एक तरह का क्या है, मतलब जो इम्पोर्टेंस ऑफ करिकुलम है, ये जो सिस्टम है, ये एजुकेशन का सिस्टम किस तरह का है, लाइक का। अब इसका करेक्ट आंसर आपको ऑप्शन में, अ, कमेंट बॉक्स में देना है, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, ठीक है। आपने कितनी पढ़ाई करी है ये मैं भी तो देखूं जरा। तो ये रहे आपके सारे ही इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस। अब मैं दूसरा वीडियो फटाफट से ले आऊँगी, आपको।
फिफ्टी, हंड्रेड जैसे भी करके रात जगनी हो, दिन जगनी है, कुछ भी करना है तो आप लोगों के लिए फटाफट से ये क्वेश्चन आपको प्रोवाइड कराऊंगी मैं, और हो सकेगा तो फटाफट से PDF भी आपको TELEGRAM पे दे दूंगी। बट PDF में आंसर अभी जैसे ये PDF है ये आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी, बस थोड़ा आंसर उसमें एडिटिंग करने में टाइम लगता है तो वो करें या फिर हम अगला वीडियो की तैयारी करें, बस यही चीज़ रहती है। तो आप पूरा वीडियो देखिए, समझ में आना चाहिए। अगर नहीं आता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, PDF आपको मिल जाएगी। नहीं अभी तो थोड़ा टाइम बाद मिल जाएगी, आप उसके लिए टेंशन मत लीजिए। आपको लेक्चर तो मिल रहा है तो आप लेक्चर से ही काम चला लीजिए तब तक का, और, और कुछ भी नहीं है। और आपके कोई अगर क्वेश्चन पूछना है या फिर और कोई बात होती है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, ठीक है। Thank you so much, अपना ध्यान रखिए और कनेक्ट रहिए BeinG Teacher से। Bye bye.